हमारी परेशानी का कारण यह है कि बांग्लादेश को चावल सप्लाई करने से भारत में चावल की कीमतें ठीक उसी प्रकार बढ़ रही हैं जिस प्रकार आपने अनुमान लगाया था, आपकी आशंका थी। पूरे।
রাশিয়ার ইউক্রেন আগ্রাসনের প্রভাবে জ্বালানি তেল আমদানি নিয়ে সমস্যায় পড়েছে বাংলাদেশ। আমদানি নির্ভর জ্বালানি তেল সংগ্রহ করা এবং সরবরাহ স্বাভাবিক রাখা এখন বড় চ্যালেঞ্জ হয়ে দাঁড়িয়েছে। যুদ্ধ দীর্ঘায়িত হলে বাংলাদেশের জ্বালানি খাতে সংকট তৈরি হতে পারে। রাষ্ট্রীয় সংস্থা বাংলাদেশ পেট্রোলিয়াম কর্পোরেশন বা বিপিসি হিসেবে সরকারের ভর্তুকি দেওয়ার পরও আন্তর্জাতিক বাজারে দাম বেড়ে যাওয়ায় ডিজেল বিক্রিতে লোকসান গুনছে সংস্থাটি। অন্যদিকে বিদ্যুৎ উৎপাদনে গ্যাস সরবরাহে ঘাটতি থাকায় ফার্নেস অয়েল আমদানি বাড়াতে হয়েছে সরকারকে। সরকার ফার্নেস অয়েলের দাম চলতি অর্থবছর ছয়বার বাড়িয়েছে। বিয়াল্লিশ টাকার ফার্নেস অয়েল চুয়াত্তর টাকা পর্যন্ত বাড়ানোয় বিদ্যুৎ উৎপাদন খরচও বেড়েছে। এর প্রভাব পড়েছে মূল্যস্ফীতিতেও। এমতা অবস্থায় ভারত হয়ে রাশিয়ার তেল কেনার চেষ্টাটা যৌক্তিক বাংলাদেশের। তবে কৌশলটা গোপনীয় না রেখে সাংবাদিকদের সামনে উন্মুক্ত করার বিষয়টি কৌশলগতভাবে একেবারেই ঠিক হয়নি। এর ফলে পুরো প্রক্রিয়াই আটকে যেতে পারে। ইউক্রেন আগ্রাসনের পর রাশিয়ার তেল খাত ইউরোপ ও আমেরিকার আন্তর্জাতিক নিষেধাজ্ঞায় পড়েছে। যুক্তরাষ্ট্র ও ইউরোপীয় ইউনিয়ন বা ইইউর আপত্তি অগ্রাহ্য করেই ভারত রাশিয়া থেকে তেল কিনছে। রাশিয়া ও ভারতকে তেল দিচ্ছে অনেকটাই কম দামে। ভারত যেহেতু বিশ্বের তৃতীয় বড় তেল আমদানিকারী দেশ, তাই রাশিয়া থেকে সস্তায় তেল কিনে বিদেশি মুদ্রার বিপুল সাশ্রয় করছে দিল্লি। বিশ্ববাজারে জ্বালানি তেলের দাম বাড়ার পরিপ্রেক্ষিতে মস্কো বাংলাদেশকে তেল ও গম দিতে আগ্রহী হলেও যুক্তরাষ্ট্রের নিষেধাজ্ঞার ভয়ে কোনো সিদ্ধান্ত নেয়নি ঢাকা। যেহেতু রাশিয়া ইউক্রেন উত্তপ্ত পরিস্থিতির মধ্যেও রাশিয়া থেকে জ্বালানি কিনতে পারছে ভারত, এর ধারাবাহিকতায় বাংলাদেশও রাশিয়ার কাছ থেকে গম ও তেল কিনবে।
अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. Hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम Suman है, आप देखें Suman Reactions। तो जी आज मैं आप लोग से बात करने वाली हूँ बांग्लादेश की और राइस की इंपोर्ट की, जो कि बांग्लादेश इंडिया से कर रहा है। और इस चीज़ को लेके काफ़ी जो है ना बात की जा रही है कि बांग्लादेश ने 10 महीने के बैन के बाद अब इंडिया से दोबारा जो राइस हैं वो इंपोर्ट करना स्टार्ट कर दिए हैं और इस राइस इंपोर्ट की वजह से इंडिया को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि इंडिया हमेशा बांग्लादेश की मदद करता है, लेकिन बांग्लादेश की तरफ से कोई भी जो शुक्रगुजार कोई भी नहीं होता, बल्कि उल्टा बुरा भला कहा जाता है। तो यहाँ जी बांग्लादेश की तरफ से जब से इंपोर्ट स्टार्ट हुई हैं, इंडिया में जो राइस की प्राइस है वो रेज़ होना स्टार्ट हो गई हैं, मतलब जो प्राइस है काफ़ी ज़्यादा होना स्टार्ट हो गई हैं। जबकि बांग्लादेश में एक तो राइस की एक्सपोर्ट जो है उसको स्टॉप कर दिया गया है, साथ ही जो राइस की इंपोर्ट है इंडिया से वो धड़ाधड़ स्टार्ट कर दी गई हैं ताकि इसकी जो प्राइस है वो इंक्रीज़ ना हो। जी bangladesh में प्राइस जो है उनको नॉर्मल रखने के लिए, कम रखने के लिए जी ये स्टेप लिया गया है, जिसको लेके जी india में इस पे काफ़ी ज़्यादा बहस की जा रही है। वेल, अभी मैं आप लोगों के साथ उसी में से एक रिपोर्ट है जो शेयर करने वाली हूँ। ये रिपोर्ट आप लोगों ने पूरी देखनी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लास्ट में नोटिफिकेशन मिले। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, लाइक का बटन सामने है उसे जल्दी से क्लिक कर दें। तो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं देवेश। दोस्तों जैसा कि हमने चर्चा की हुई है, आपको याद भी होगा, bangladesh ने पिछले 10 महीनों से भारत से चावल का एक दाना नहीं खरीदा था, लेकिन जैसे ही बाढ़ ने उनके यहाँ धान की फसल बर्बाद कर दी, उन्हें भारतीय चावल प्यारा लगने लगा। अचानक से bangladesh ने अपने यहाँ जो लगने वाली इंपोर्ट ड्यूटी थी उसको बासठ परसेंट से घटाकर कर दिया पच्चीस परसेंट। इस प्रकार उन्होंने ना सिर्फ इंपोर्ट ड्यूटी घटाई बल्कि bangladesh ने अपने यहाँ से होने वाला चावल एक्सपोर्ट भी रोक दिया। सवाल उठता है bangladesh ने ऐसा क्यों किया? स्वाभाविक बात है, चावल का इंपोर्ट बढ़ाकर और एक्सपोर्ट रोककर bangladesh यह सुनिश्चित कर रहा है कि उसके मार्केट में चावल की सप्लाई बनी रहे और कीमतें काबू में रहें। bangladesh का यह निर्णय उनके हित में है, इसलिए उससे हमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों हमारी परेशानी का कारण यह है कि bangladesh को चावल सप्लाई करने से भारत में चावल की कीमतें ठीक उसी प्रकार बढ़ रही हैं जिस प्रकार आपने अनुमान लगाया था, आपकी आशंका थी। पूरे देश में अक्रॉस द बोर्ड आप मार्केट में जाके चाहे तो भाव तलाश लीजिए, चावल के दाम में 10 से 15 परसेंट का उछाल आया है पिछले एक महीने में, और इस उछाल के पीछे प्रमुख कारण है भारत से होने वाला चावल का एक्सपोर्ट। इस प्रकार जहां भारत में हम महंगी कीमत अदा कर रहे हैं चावल खरीदने के लिए ताकि bangladesh में चावल सस्ता बिक सके, bangladesh में महंगाई ना हो इसलिए महंगाई की मार भारतीयों पर पड़ रही है। bangladesh के हित साधने के लिए भारत कुर्बानी दे रहा है, लेकिन दुख की बात दोस्तों यह है कि इसके बावजूद bangladesh में थैंकफुलनेस नहीं है, कृतज्ञता तो नाम मात्र की भी नहीं है। थैंक यू देने की बात तो भाई साहब छोड़ दो, उल्टा वो भारत को गालियां देने के लिए हमेशा चौबीसों घंटे तैयार बैठे रहते हैं। तो इस प्रकार चावल का एक्सपोर्ट करने से भारत में जो महंगाई बढ़ रही है चावल के दाम से, उसको रोकने के लिए शायद अभी मोदी सरकार भी कुछ नहीं करेगी। कारण उसका यह है कि एक दो महीने बाद bangladesh की प्रधानमंत्री भारत आ रही हैं। अब चूंकि वो भारत आ रही हैं इसलिए उनके आगमन के पहले यदि भारत चावल का एक्सपोर्ट रोक देगा तो माहौल खराब हो जाएगा। bangladesh की प्रधानमंत्री की भारत यात्रा के लिए माहौल अच्छा बना रहे, इसके लिए कुर्बानी कौन दे रहा है? भारतीय कस्टमर। भारतीय कस्टमर पर महंगाई की मार पड़ रही है। ना सिर्फ bangladesh बल्कि पूरी दुनिया में इस समय चावल की किल्लत है। चावल को प्रोड्यूस करने वाले जो मेन देश हैं जैसे कि थाईलैंड हुआ, वियतनाम हुआ, वो भी चावल के एक्सपोर्ट को कंट्रोल कर रहे हैं। मतलब कहने की बात यह है कि चावल की हालत अनार जैसी हो रही है, इसलिए चावल का एक्सपोर्ट करने के पहले
भारत ने भी दस बार सोचना चाहिए। ऐसा ना हो जाए कि जिस समस्या को रोकने के लिए भारत ने गेहूं और आटे के एक्सपोर्ट।
जी ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है। तो यहाँ पे बेसिकली कहा जा रहा है कि bangladesh ने india को मुसीबत में डाल दिया है और यहाँ क्योंकि bangladesh में जो चावल की फ़सल है वो ख़राब हो गई टोटली, तो जिसकी वजह से अब bangladesh को जी राइस इंपोर्ट करना पड़ रहे हैं। और एक तो बेसिकली bangladesh ने जो राइस की एक्सपोर्ट है उसको एक तो बैन कर दिया और साथ ही जो राइस की इंपोर्ट है india से उसको तेज़ी से स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे जी जो जो ड्यूटी थी लगी हुई बेसिकली राइस की इंपोर्ट पे उसको जो काफ़ी ज़्यादा थी उसको फौरी तौर पे कम किया गया ताकि जो राइस हैं उसकी प्राइस ज़्यादा ना हो, कॉस्ट ज़्यादा ना हो और जो इंपोर्टर्स हैं वो आसानी से इसको ठीक है इंपोर्ट कर सकें और यहाँ पे bangladesh में इसकी प्राइस को कंट्रोल रखा जा सके, ठीक है। तो ये बेसिकली सारे चक्कर चावल की प्राइस का है। लेकिन बाद जी india में जो राइस की प्राइसेस हैं वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गई हैं और india को काफ़ी जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है कुछ भी हो bangladesh की हमेशा india की जानिब से मदद की जाती है, लेकिन bangladesh कभी भी ठीक है शुक्रगुजार नहीं होता, थैंक यू नहीं बोलता india को कि आपने हमारी मदद की है। तो अभी चूँकि शेख हसीना का विज़िट जो है india का वो होने वाला है, उसके पीछे ये वजह भी है कि bangladesh को इस बात से ठीक है नहीं मना किया गया कि हम आपको राइस की जो एक्सपोर्ट है india की जानिब से राइस की जो एक्सपोर्ट है वो नहीं की जाएगी, ठीक है। इसलिए जितने भी राइस bangladesh को चाहिए उनको फौरी तौर पे ठीक है भेज दिए गए हैं, डिलीवर कर दिए गए हैं। तो अब आगे क्या होने वाला है, india इसको कैसे टैकल करता है। लाइक अगर हम पहले देखें तो india की जानिब से वीट को सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए उसकी एक्सपोर्ट को बैन किया गया ताकि मुल्क के अंदर जो india के अंदर जो प्राइस है उनको ठीक है सही रखा जा सके, वो ज़्यादा ना हो, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि ऐसी कोई सिचुएशन ना बन जाए कि india को दोबारा जो है अब वीट के साथ साथ राइस को, राइस की जो एक्सपोर्ट है उस पर भी पाबंदी लगानी पड़े। आप लोगों का क्या कहना है, आप लोगों का क्या ओपिनियन है इसके बारे में, आप लोगों को लाजमी बताना comment सेक्शन में। वीडियो को लाजमी लाइक करना है, लाइक का बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लाजमी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे channel को subscribe नहीं किया हो तो मेरे channel को जल्दी से subscribe कर ले, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लाजमी नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज है वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। I will see you guys till then, take care, अल्लाह हाफ़िज़।